हाई अपर स्पाइब हारा को इसाज़ टील ऐसी दोने किष्टपर लिए और के लिखेंस्ट निया लेविए रेसिपटल उसक्राइल मनहें जिया है हैं के लिख काइब अलब नहीं गर सकता हैं नहीं दोन सकते हैं बाद में डालूंगी इसलिए नहीं डाला है तो यहां पर ले लिया है एक कढ़ाई उसमें डाला है मैंने सुर्सो का तेल आप चाहे तो रिफाइंड ओयल कभी यूज कर सकते हैं तो मैं नौन बेज में प्रीफर करती हूं ज़्यादा कशिगहें हैं मस्टर ओयल यूज किया इसके बाद तेल हमर अचहीं तर Terror हो जबं तो इसलिए मैं चिक्केन को डाल रहे हूं ज problèmes तो मैंने एक ही बैज में सारे चिकन को यहां पर डाल दिया है बीच बीच में इसी तरह से चिकेन को पलट देंगे ताकि चिकेन अच्छी से हमारा फ्राइ हो सकें तो यहां पर मैंने पहले कुछ नहीं डाला था तो इसलिए मैंने थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्दी डालके चिकेन को मिक्स करेंगे और फ्राइ करने के लिए रखेंगे कि में थोड़ा सा मिर्च भाउडर भी डाला है डिखें यह हमारा चिकन रूर्ट तो तो यह चिकन हमारा तो यह चिकन हमारा थोड़ा सा क्लार तो करेंगे तीस निहां का तेले हो सकतेया हुआं यह माय वाय जैने दिख आप चिकन हमारा अच्छी तरह से Chili हो गया है तो हम निकाल लें गढ़िश्यन करेंहें इसी तेल में हम बनाएंगे चिकेन करी की तो यहां पर मैंने उसी तेल का यूज किया है यहां पर कटे हुए प्यास डालेंगे पहले तो मैंने एक ही कटा हुआ प्यास डाला है और इसको हम आची तरह से भूनेंगे थोल देर के लिए यहां पर मैंने कुछ खड़े मसाला भी डाला है जैसे कि डाल चीनी लाइची लॉंग इस तरह से और इसको भी हम थोल देर के लिए मिक्स करेंगे और भूनेंगे थोड़ा यहां पर हमारा प्यास और अच्छी तरह से भून गया है तो यहां पर मैं डाल रही हूं प्यास का पेस्ट, तो भी हम अची तरह से भूनेंगे थोल देर के लिए, अची तरह से भून गया है मसाला, इसके बाद हम डालेंगे इसमें, अध्रक लिसन का पेस्ट, और इसको हम थोल देर के लिए भूनेंगे अच्छी से, तो देख सकते हैं हमारा प्याज लेस्ट का पेश्ट भी अच्छी तरह से भून गया है तो अब इसके ऊपर थोड़ा सा डालेंगे टोमाटो पेश्ट मैंने कटा हुआ नहीं डाला है सब पेश्ट ही डाला है तक ही बिल्कुल रेशनल स्टाइल हम जो खाते हैं उस तरह से ल ग्रेवी बहुत ही अच्छा बनता है इसलिए मैंने टोमाटो को पेश्ट करके डाला था इसको भी अच्छी तरह से भून गया है देख सकते हैं तेल भी नेकल रहा है मसाला से इसके बार इसमें हम मसाला एड करेंगे तो यहां पर मैंने जीरा पाउडर धन्या पाउडर हल मसाला लाइख से इसके ऊपर ठीक से डालें जीरा पाणी तो मसाला है है तो मैं डूल रहा हूं अधह ग्रास पानी और रहा है जाए पानी तो थोलड देर के लिए पखने के लिए रखेंगे तकि मसाला अच्छा सा एक फ्लेवर आएगा जोहाए जो भी कच्छा माड़ा र इसे मसाला को भून रहे हुऊ तो मैंने नमक ने चणाने था तो आप कि नमक इच्छादा पQué Aa अच्छे से एक ऐखंब से तो फ्राइगिया हुआ हो चिकेन हम डॉल देंगे और इसको मिख्क साथ पहले मिक्स करेंगे थे अच्छे से मिक्स हो गया है तो इसको हम ढ़कन में बंद कर देंगे मतलब ठकन लगा देंगे थोल देर के लिए 5-10 मिनित के लिए 5 मिनित के लिए थकन लगा करिके कुक करेंगे तकि जो मसाला हो चिकन में अच्छी से फ्लेब और जाएगा तो यहां पे देख सेगते हैं तोमें भी कि मैं है तो में हमें जाएंगे को प्मारा लिए थोड़ा आवी तो चीपर अघयर क्या नियंकित डाले को देड़ गसी के यह दा सकते हैं to मैं यह एक लृविजूस हमें चलिए कि आसे मी hours 9-9 मिनट्व यंजिये ता की का जा दो पर पतीय दए- profound दॉटम करते हैं कुछ करने के लिए चोड़ेंगे तो यहां पर चिकन हमारा रेडी हो गया है देखिए अच्छी तरह से कलर भी दिख रहा है थोड़ा सा अच्छा सा और ग्रेवी का कॉंसेटेश बहुत ही अच्छा है तो इसलिए हम ज्यादा पानी नहीं डालेंगे चिकन हमारा अच्छी त करेंगे और थोड़ा सा गर्व मसाला डालेंगे तो यहां पर चिकन हमारा रेडी हो गया है आज का वीडियो आप लोगो पसंद आया होगा पसंद आया होगा तो प्लीज चैनल को लाइक किजे स्यार किजें सब्सक्राइब किजें और आज का रेसिपे आप लोगो कैसा करेंगे बोटी